ये वही जगह है जहां आज से करीब 94 साल पहले बापू स्वतंतरता की बुनियाद रख रहे थे जुलाई 1929 में बिटिश शरकार के खिलाब हुंकार भरते हुए महात्मा गांदी राजधानी दिल्ली से करीब 500 किलमिटर दूर कौसानी पहुचे और यहां बापू ने करीब 14 दिल बिताए उन दिन उत्राखंड में कुली बिगार प्रथा के किलाब पहाडी करांती वीरू ने बड़ी सफलता हासिल की थी और जब ये सब गांदी जी को पता लगी तो वह बहत प्रभावित हुए इसके बाद गांदी जी को जैसे ही वक्त मिला वो मां भारति के इन वीर सपूतू से मिलने पहुच गए और आजादी की रणनेती बनाने कौसानी आ गए जो भरा नहीं है भावं से बहती जिसमें रसदार नहीं वह हिर्दय नहीं पत्थर है जिसमें स्वधेश का प्यार नहीं नमस्कार आज हम पहुचे हैं कौसानी में और गांदी जी ने इसे मीनी स्विजालेंड का नाम दिया था और 1929 में गांदी जी यहाँ पे दो दिन के प्रवास के लिए पहुचे थे और हम पहुचते हैं अनासक्ति आस्रम आप देख सकते हैं सामने गांदी जी की मूर्ती यहाँ पे बनी है और बुरा मत सुनो बुरा मत देखो और बुरा मत कहो यह यहां पे तीन बंदरू को दर्साया गया है और हम अंदर चलते हैं गाधी जी जब यहां रहे थे उनकी कुछ सुनहरी यादें यहां पे हैं और आज भी यहां पे प्रातना होती है दूर दूर से यहां पे प्रेटक पहुंचते हैं प्रात्ना के लिए तो आप को हम लिए चलते हैं अनासक्ति आस्रम में अनासक्ति आस्रम आप देख सकते हैं यह गाधी जी का अनासक्ति योग करके फुस्तक की जो रचना यहां पर उन्होंने की थी बहुत स्वागत है सर आपका सर आप यहीं रहते हैं क्या नाम आपका मेरे राजंदर विष्ट तो क्या है यहां की विशेष्टा यह बताएंगे आप यहां की विशेष्टा एक मीजिम बना हुआ है गाली जी का पागी रूम में हमारे पास पहने के लिए गैस्टों के लिए उसके अलाबा एक पुस्तक वह है भंधार प्रातना वग प्राजी जी पिता जी और गादी जी बच्मन की फोटो है और उसके सिवाव सारी फोटो लगी हुई है बताएं इनके बारे में यह बादी जी लगी हुई है आज़े आज़े यह गादी जी ने तब कानून के पढ़ाई की थी लेलबी किया था है ना लंदन से उन्होंने पढ़ाई की थी तो यह तब की तस्वीर है और यह गादी जी अफरीका में है तब की तस्वीर है तो आप देख सकते हैं यहां पर पूरा उनकी जीवनी फोटो से दर्साई गई है अलग-अलग तस्वीर हैं पूरा जीवनी उनकी यहां पर तर्साई गई है तो यहां पर क परेटक आते हैं यहां उत्रघंड यूपी डिली बंबई गुजरात वैस्ट बंगाल मदरास महराश्ट से बीदेश्चु से भी परेटक जी जी बीदेश्चु से भी आते हैं तो आप देख सकते हैं लगातार साल भर यहां पर प्रातना होती है सुभी च्छे बजे और साम च्छे बजे यहां पर प्रातना होती है गाधी जी का अनासक्ति आस्रम है यह म्यूजियम के जरिए पूरी तस्बीरें आज भी संजो कर उनकी रखी गई है एक एक चीज को बारिकी से यहां पर दर्साय गया है देख सकते हैं आप गाधी जी ने अलग-अलग आंदोलन सारी तस्बीरें यहां पर दर्साई गई है आगे की और जानकारी हम आपको देंगे सर और क्या है यहां की बिसेस्ता मौसम काभी सुंदर है जी मौसम सुंदर है ठंड़ा भी बहुत है गर्मी का मौसम है और ठंड़ा बहुत है अजकर बर्साट की टैम में अन्यत्र जैसे अभी लोग गरम से परेशान हैं गरमी से लेकिन इहां पर ठंडाया आपने भी स्वेटर पहनी है ठंडाया सर यही खुबसूर्ती को देखते हुए गाधी जी ने यहां का नाम स्विजलेंड रखा मिनी स्विजलेंड तो आप ने देखा गाधी जी का यह अनासक्ती आश्रम है दो दिन का प्रवास उनका था है यहां पे और दो दिन चौदे दिन तक वो यहां पे रुगे यहां की खुबसूर्ती को देखते हुए बागेश्वर के कोसानी से जगदीश पांडे उत्राखंड तक बागेश्वर के का प्रवाद पांडेश्वर के को